Lok Sabha चुनाव को लेकर जहां देश भर की तमाम विपक्षी पार्टियों ने एकजुटता दिखाते हुए एनडीए को हराने के लिए इंडिया गठबंधन बनाया था, वहीं अब मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले उसमें दरार पड़ती नजर आ रही है। एक तरफ जहां मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने समाजवादी पार्टी के लिए अपनी सीटें नहीं छोड़ी और सभी सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए, तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने भी साफ कर दिया है कि अगर गठबंधन केवल उत्तर प्रदेश में केंद्र के लिए होगा तो उस पर विचार किया जाएगा।
अगर ये मुझे पहले दिन पता होता कि विधानसभा स्तर पर कोई गठबंधन नहीं है इंडिया का, तो हम उसमें कभी मिलने नहीं जाती हमारी पार्टी के लोग, न अपनी हम सूची देते कांग्रेस के लोगों को, न कांग्रेस के लोगों का फोन उठाते। लेकिन अगर उन्होंने ये बात कही है कि गठबंधन नहीं है तो हम स्वीकार करते हैं गठबंधन नहीं है। और गठबंधन अगर केवल उत्तर प्रदेश में केंद्र के लिए होगा तो उस समय विचार किया जाएगा, और जैसा व्यवहार होगा समाजवादी पार्टी के साथ वैसा ही व्यवहार उनको देखने को मिलेगा यहाँ पर।
हालांकि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने सपा और कांग्रेस के गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा कि पार्टियों ने पहले भी गठबंधन किया था, उनके गठबंधन से बीजेपी की सेहत में कोई असर नहीं पड़ेगा। हालांकि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि इन दोनों पार्टियों ने पहले भी गठबंधन किया था, चाहे 2017 का विधानसभा चुनाव हो या 2019 का लोकसभा चुनाव हो, Congress-सपा गठबंधन करे तब भी, ना करे तब भी बीजेपी की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वहीं Akhilesh Yadav ने गुस्से में कांग्रेस पर हमला करते हुए बोला कि अपने चिरकुट नेताओं से ऐसे बयान ना दिलाए कांग्रेस के बड़े नेता। दरअसल पूर्व में कांग्रेस की तरफ से यह साफ किया गया था कि वो UP में 80 सीटों पर चुनाव लड़ने का मन बना चुकी है। बता दें कि मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में समाजवादी पार्टी ने भी बीते दिनों मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी थी। इस बार पार्टी ने 22 कैंडिडेटों के नाम का ऐलान किया है।